हलो दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग सेखने वाले हैं कि हम लोग फिल्मोरा में कैसे कोई भी वी वीडियो को फास्टली एक्सपोर्ट कर सकते हैं तो दोस्तों आप लोग यहाँ पर हमारे स्क्रीन के उपर देखें तो बंडर सेर फिल्मोरा 12 वोपेन हैं तो दोस्तों आपने अपनी वेडियो को फस्टली एक्सपोर्ट करने के लिए क्या करना है? आपने सबसे पहले यहां पर फाइल टैप में आना है और यहां से प्रोजेक्ट सेटिंग में आजाना है project setting में आकर आपने यहां से अपने resolution को 920 into 1080 के उपर apply कर लेना है और यहां से आपने अपने frame rate को 30 fps के उपर apply कर लेना है इसके बाद दोस्तों हम लोग फिर से file tab में आएंगे और यहां से preference tab में आएंगे preference में आने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का interface open होगा इसमें आपको कुछ option मिलेगा जैसे यहां पर general है,orders है, editing है, media catchई है, performance है अपको यहां पर media catchई के अंदर आना है और यहां पर आपको कुछ option मिलेगा जैसे backup files है, proxy files है, preview renders files है, temporary files है, installed effects है तो दोस्तों आपने यहां पर सभी option को on कर लेना है तब इकौन करने के बाद आपने यहाँ पे apply के उपर click कर देना है इतना कर लेने के बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से filmora को फिर से restart करेंगे filmora को restart करने के बाद हम लोग यहाँ से कोई एक वीडियो को अपने timeline के उपर drag and drop कर लेंगे कि दोस्तों मैं इस वीडियो को अपने timeline के उपर drag and drop करता हूँ उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से export के उपर click करेंगे और यहाँ पे हम लोग setting वाले open में आकर यहाँ से अपने resolution को 920 x 1080 के उपर रख लेंगे और frame rate हमारा 30 fcs का है और encoder जो यहाँ पे हमारा है वो h.264 के उपर रहना चाहिए और यहाँ से हम लोग bit rate को 8000 के उपर apply कर देंगे उसके बाद दोस्तों हम लोग यहाँ से apply के उपर click करेंगे अब दोस्तों आप यहाँ से वीडियो को export कर सकते हैं अब दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हमारा जो वीडियो है वो बहुत fastly export हो रहा है तो दोस्तों यदि आप भी अपनी वीडियो को fastly export करना चाहते हैं फिल्मोरा 12 में तो आप हमारे बताए गए method को follow करके अपनी वीडियो को fastly export कर सकते हैं तो थैंक्स दोस्तों I hope कि यह वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो दोस्तों आप इसी तरह का वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर सकते हैं और यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे वीडियो को like और share भी कर सकते हैं सो थैंक्स दोस्तों watching for the beginner friendly